Good morning everyone. So last class हम लोगों ने कंसोलिडेशन में ट्रीटमेंट ऑफ डिविडेंड रिसीव्ड किया था। होल्डिंग कंपनी को अगर डिविडेंड रिसीव होगा तो चेक करेंगे कि प्री एक्विजिशन डिविडेंड है कि पोस्ट एक्विजिशन है। अगर प्री एक्विजिशन है तो इन्वेस्टमेंट से लेस होगा, और अगर पोस्ट एक्विजिशन है तो वो मेरा इनकम है, मैं उसको अपना पीएल में ऐड करूंगा, राइट। फर्दर हमने रिवैल्यूएशन का भी ट्रीटमेंट देखा। रिवैल्यूएशन प्री होता है, किसका एसेट को रिवैल्यू करेंगे, होल्डिंग का कि सब्सिडरी का? कंसोलिडेशन में खाली सब्सिडरी का फिक्स्ड एसेट रिवैल्यू होता है, होल्डिंग का होता नहीं है। अगर इंडिविजुअल में किया हुआ है तो कंसोलिडेशन में तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा, अगर इंडिविजुअल में नहीं किया हुआ तो खाली सब्सिडरी का ही रिवैल्यूएशन कंसीडर करेंगे। सब्सिडरी का एसेट का रिवैल्यूएशन हो रहा है तो प्रॉफिट भी सब्सिडरी का, लेकिन जब उसको एनालिसिस में डालेंगे तो pre acquisition profit includes revaluation profit, and जो एडिशनल डेप्रिसिएशन है वो पोस्ट में जाएगा। मतलब जो भी आदमी शेयर खरीदता है वो क्या क्या चीज का पैसा देता है, कैपिटल का तो पैसा देता ही है। कोई भी नया शेयर होल्डर शेयर खरीदेगा मतलब पुराना वाला अपना शेयर दे रहा है, राइट। तो नया कंपनी कैपिटल लेके आएगा, पुराना कंपनी उसको ले जाएगा, पुराना शेयर होल्डर, नया शेयर होल्डर कैपिटल आएगा, पुराना शेयर होल्डर ले जाएगा। तो पुराना शेयर होल्डर क्या क्या चीज का पैसा मांगेगा, कैपिटल का मांगेगा, profit till the date of acquisition plus revaluation profit, ये तीन चीज का पैसा वो मांगता है। आइए, सो हम लोगों को क्वेश्चन नंबर 15 करना है, एंड इस वाले क्वेश्चन में बैलेंस शीट दिया हुआ है। शेयर हमने जनवरी में खरीदा है। अगर आप गौर से देखेंगे मेरे बुक्स में जो इन्वेस्टमेंट है, तुम्हारे बुक्स में वो share capital reserve and surplus, consolidation में ये दोनों सेट ऑफ हो जाता है, डिफरेंस गुडविल कैपिटल रिजर्व आता है। नाउ मेरे पास में तुम्हारा 15,000 शेयर है, तुम्हारा टोटल शेयर कितना हो गया 15,000 शेयर, क्योंकि देखो 10 रुपए का पेड अप कैपिटल है, 1.5 लाख तुम्हारा शेयर कैपिटल, इसका मतलब होल्डिंग रेशियो 100%, हाँ, तो माइनॉरिटी कितना, जीरो, तो this is wholly owned subsidiary, minority का झमेला ही नहीं है। तो जो भी होल्डिंग का प्री का शेयर है वो इन्वेस्टमेंट से लेस होगा, और जो होल्डिंग का पोस्ट है वो उसका कमाई है, उसमें ऐड हो जाएगा उसका पीएल के साथ।
राइट। तो यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट है share capital reserve and surplus के साथ hundred and ten, hundred percent set off हो जाएगा, माइनॉरिटी है ही नहीं। बाकी सबको लाइन बाय लाइन ऐड करेंगे। कंसोलिडेशन में share capital reserve and surplus किसका आता है? कौन सब कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस होल्डिंग का आएगा, क्योंकि सब्सिडरी वाला तो इन्वेस्टमेंट से सेट ऑफ हो गया ना, राइट। सो कंसोलिडेशन का प्रोसेस क्या है? सारा assets and liabilities line by line add, holding के बुक्स में जो इन्वेस्टमेंट है, सब्सिडरी के बुक्स में जो शेयर होल्डर फंड है, मतलब शेयर कैपिटल और reserve and surplus set off होगा, डिफरेंस गुडविल कैपिटल रिजर्व, और कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में खाली share capital reserve and surplus holding वाला आएगा। तो ये हम लोग को मालूम है। यहाँ पे कुछ एक एक्स्ट्रा पॉइंट दिया हुआ है, इसका बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। इसको बोलते हैं इंटर कंपनी एडजस्टमेंट। तो ये बाद में होगा, कंसोलिडेशन के बाद। एक जनवरी का मतलब जिस दिन शेयर खरीदा, this is date of acquisition. Date of acquisition वाले दिन सब्सिडरी का पीएल थर्टी फाइव थाउजेंड था, तो इसके बाद सब्सिडरी ने जो भी कमाया वो सब्सिडरी के लिए इनकम है, होल्डिंग के लिए भी क्या है, वो इनकम ही है ना। जिस दिन मैंने शेयर खरीदा उस दिन हमारा प्रॉफिट एंड लॉस थर्टी फाइव थाउजेंड था और बैलेंस शीट में सिक्सटी फाइव दिया हुआ है। तो up to the date of acquisition का तो मैंने पैसा भरा है, उसके बाद सब्सिडरी जो कमाया वो भी मेरे लिए क्या है, इनकम है, राइट। सो क्विकली मैं क्या करूँगा, मैं आपको एक बार कंसोलिडेशन का प्रोसेस बता दूँगा। यहाँ पे सबसे पहले अपन क्या करते हैं, जस्ट, जस्ट रिवाइज कर रहा हूँ। कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में non current asset plus current asset plus current liability, line by line add, ठीक है। ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। Investment in subsidiary versus shareholder fund of subsidiary limited, इसको कंपेयर करेंगे गुडविल कैपिटल रिजर्व।
To the extent shares not held by holding company, MI आएगा, है ना? तो अल्टीमेटली देखो total share holder fund set off हो गया, जितना होल्डिंग का शेयर है उतना इन्वेस्टमेंट से लेस हो गया और बाकी का एमआई आ गया। इस समय तो पूरा हंड्रेड परसेंट यहीं से माइनस हो जाएगा, माइनॉरिटी है ही नहीं। एंड एच लिमिटेड का शेयर होल्डर फंड आएगा, एच लिमिटेड का शेयर होल्डर फंड आएगा। क्लियर? हम्म, चलिए इसका काम भी बाद में है, ये कंसोलिडेशन के बाद करेंगे इसका ट्रीटमेंट। सब्सिडरी का एसेट को रिवैल्यू करने बोला है, twenty percent above book value of three lakh on one one. Last class जो क्वेश्चन किया था सिमिलर टू that है, शायद लास्ट टू लास्ट क्लास किया था रिवैल्यूएशन। ठीक है। हम्म, तो हर समय आप देखेंगे हम लोग एक नया नया चीज सीख रहे हैं। क्वेश्चन फिफ्टीन, तो ध्यान से देखना, एक अपने को एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट बनाना है, इसमें ब्रेक होगा प्री पोस्ट का। एबनॉर्मल लॉस का ट्रीटमेंट हम लोग सीखा, पहले इसको पोस्ट में ऐड करेंगे, फिर प्लस माइनस टाइम एडजस्टमेंट और फिर डेट देख के लेस करेंगे। टाइम एडजस्टमेंट सीखा, पोस्ट का कुछ महीना प्री में आएगा। रिवैल्यूएशन प्रॉफिट किया, ये हमारा प्री में जाएगा, एडिशनल डेप्रिसिएशन पोस्ट में जाएगा।
Dividend paid by subsidiary, इसका भी मालूम है हम लोग को क्या करना है। पहले पोस्ट में ऐड होगा, फिर कौन से पीरियड का डिविडेंड है देख के अकॉर्डिंगली लेस करेंगे, उसी हिसाब से होल्डिंग भी अपना ट्रीटमेंट करेगा। अगर प्री वाला डिविडेंड है तो होल्डिंग को अपना इन्वेस्टमेंट से लेस करना चाहिए, पोस्ट वाला है तो होल्डिंग को अपना इनकम में लेना चाहिए। तो डिविडेंड पेड भी का ट्रीटमेंट भी होगा यहाँ पे, और dividend received by holding limited इसको भी चेक करेंगे। इसमें दोनों इफेक्ट देखना है, सब्सिडरी का पेड वाला भी देखना है, रिसीव बाय होल्डिंग का भी देखना है। तो ये चीज हमने आपको ऑलरेडी करवा दिया है। Analysis of profit, abnormal loss, time adjustment, revaluation profit और एडिशनल डेप्रिसिएशन, डिविडेंड पेड और रिसीव्ड। तो अगर मैं आपको रफ एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट बनवाऊं, अगर मान लो क्वेश्चन में सभी दे दिया, हो सकता है हाई प्रोबेबिलिटी है, ध्यान से देखिएगा, pre, post PL, post general reserve, ठीक है। पीएल प्री इधर में आएगा, इधर नहीं आएगा, जनरल रिजर्व इधर आएगा, इधर आएगा, इधर नहीं आएगा, ठीक है। तीनों का सब टोटल कर लिया। अब अगर एबनॉर्मल लॉस का बात करेंगे तो पहले ये क्या होगा, प्लस होगा पोस्ट में। डिविडेंड पेड भी पहले क्या होगा, प्लस होगा पोस्ट में, हाँ, प्लस माइनस टाइम एडजस्टमेंट, इसका कुछ निकालेंगे यहां आएगा, इसमें से कुछ निकालेंगे यहां आएगा, टाइम एडजस्टमेंट। अब ये up to date of acquisition हो गया। अब एबनॉर्मल लॉस का डेट देखो, यहां का है तो यहां से लेस करेंगे, यहां का है तो यहां से लेस करेंगे, है ना। डिविडेंड पेड का पीरियड देखो, क्योंकि ये प्री पोस्ट का ब्रेकअप होल्डिंग के हिसाब से हो रहा है, तो होल्डिंग का डेट ऑफ एक्विजिशन के हिसाब से डिविडेंड एक्विजिशन के पहले के समय का है कि बाद वाले समय का है। प्री एक्विजिशन होगा तो यहां से लेस होगा, पोस्ट एक्विजिशन होगा तो वापस यहीं से लेस हो जाएगा। डन। इसके बाद ही रिवैल्यूएशन का ट्रीटमेंट होता है। रिवैल्यूएशन प्रॉफिट हमेशा प्री में आएगा, एडिशनल डेप्रिसिएशन पोस्ट में आएगा। ये जो आया ये फाइनल हो गया। अब इसका होल्डिंग माइनॉरिटी, तो अल्टीमेटली अगर आप इफेक्ट देखेंगे, एबनॉर्मल लॉस पहले एक बार प्लस हुआ, फिर यहां लेस हो जा रहा है, डिविडेंड पेड भी पहले लेस हो रहा है, फिर पहले ऐड हो रहा है, फिर लेस हो जा रहा है, टाइम एडजस्टमेंट यहां से निकल के यहां आ रहा है, यहां से निकल के यहां आ रहा है, सबका डबल इफेक्ट हो जा रहा है, क्योंकि सब्सिडियरी का बुक्स में ट्रीटमेंट सही हुआ है। आज abnormal loss, goods destroyed by fire का तुम ट्रीटमेंट क्या करोगी बोलो तो? प्रॉफिट से लेस करोगी। तो तुम ऐड क्यों कर रही हो? क्योंकि हमको होल्डिंग का डेट ऑफ एक्विजिशन के हिसाब से सब कुछ करना है। कोई भी ट्रीटमेंट गलत नहीं हुआ है। डिविडेंड तो प्रॉफिट से ही देते हैं, प्रॉफिट से लेस किया हुआ है, अपन ऐड क्यों कर रहे हैं? क्योंकि पहले ऐड करेंगे, फिर डेट ऑफ एक्विजिशन के हिसाब से टाइम एडजस्टमेंट अगर कुछ है तो वो करेंगे, उसके बाद देखेंगे कौन से पीरियड का डिविडेंड दिया गया है, अकॉर्डिंगली एक्विजिशन के पहले का समय का है तो वहां से लेस करेंगे। अल्टीमेटली डबल इफेक्ट हो जा रहा है। किसका डबल इफेक्ट नहीं हो रहा है? रिवैल्यूएशन का। इसीलिए तो नॉन करंट एसेट में revaluation profit plus additional depreciation minus किया था कंसोलिडेटेड में, राइट।
क्लियर? हम्म, आइए इस क्वेश्चन का बात करें, ये लास्ट में आएगा holding minority, holding minority, holding minority, ये सब तो माइनॉरिटी में चला जाएगा। Add with MI, hmm, cost of investment से लेस हो जाएगा, क्योंकि up to the date of acquisition का प्रॉफिट का मैंने पैसा भरा है, शेयर कैपिटल का मैंने पैसा भरा है, रिवैल्यूएशन प्रॉफिट का मैंने, तो रिवैल्यूएशन प्रॉफिट को मैंने प्री में ऐड कर दिया तो ऑटोमेटिकली वो भी लेस हो जाएगा। ठीक है, subtract from cost of investment, ये होल्डिंग का पीएल एंड जनरल रिजर्व से प्लस हो जाएगा, क्योंकि ये मेरे शेयर खरीदने के बाद वाले प्रॉफिट्स हैं, ये मेरे शेयर खरीदने के, ठीक है। एक चीज और, जैसा डिविडेंड होगा check treatment in holdings book, pre है इन्वेस्टमेंट से लेस किया हुआ है कुछ नहीं करेंगे, पोस्ट है पीएल में लिया हुआ है कुछ नहीं करेंगे, प्री है और पीएल में लिया तो गलत कर दिया, तो प्रॉफिट को कम करके इन्वेस्टमेंट से लेस करेंगे। पोस्ट है इन्वेस्टमेंट में लेस कर दिया तो इन्वेस्टमेंट को बढ़ा के पीएल में ऐड करेंगे। ठीक है, कुछ नहीं और इस चैप्टर में।
ठीक है, आइए अब इस क्वेश्चन का अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले नोट नंबर वन, होल्डिंग रेशियो। मैंने कितना शेयर खरीदा ये किसके बैलेंस शीट से मालूम चलेगा? मैं होल्डिंग हूं, मैंने सब्सिडरी का कितना शेयर खरीदा है ये कैसे मालूम चलेगा? किसका बैलेंस शीट देख के? मेरा अपना बैलेंस शीट देख के। सर आप क्या बेवकूफ जैसा सवाल क्यों पूछ रहे हैं? Total number of share subsidiary का कितना ये किसका बैलेंस शीट देख के मालूम चलेगा? सब्सिडरी का। डेढ़ लाख था, डिवाइड बाय टेन तो पंद्रह हजार शेयर्स, तो होल्डिंग रेशियो हंड्रेड परसेंट आ गया, है ना? माइनॉरिटी इंटरेस्ट इसमें जीरो। ठीक है, नोट टू क्या? एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट। किसका प्रॉफिट का एनालिसिस होता है? किसका प्री पोस्ट करते हैं? सब्सिडरी का, उसी का प्रॉफिट का एनालिसिस हो रहा है। और ये एनालिसिस जो हो रहा है ये किसका डेट ऑफ एक्विजिशन के बेसिस पे हो रहा है? होल्डिंग का। Very good. On the basis of date of acquisition of holding limited. PL general reserve दोनों है कि खाली पीएल है? क्वेश्चन में देख के बताओ। खाली पीएल है तो दो कॉलम बनेगा, प्री एंड पोस्ट पीएल। अगर जनरल रिजर्व होता तो प्री सबका एक होता है, post PL post GR, pre post PL total कितना दिया हुआ है? पीएल सिक्सटी फाइव थाउजेंड सब्सिडरी का। अच्छा, प्री तुमको कहां तक का चाहिए? डेट ऑफ एक्विजिशन तक का। डेट ऑफ एक्विजिशन क्या है? Up to first January.
क्वेश्चन में प्री कहां तक का दिया हुआ है? क्वेश्चन में अपने को बैलेंस शीट में 65,000 है, डेट ऑफ एक्विजिशन हमारा फर्स्ट जनवरी। क्या हमारे को पीएल फर्स्ट जनवरी तक का दिया हुआ है? एडजस्टमेंट में देखो, समझ में आ रहा है? बैलेंस शीट में तो टोटल दिया हुआ है, इसका एनालिसिस करना है कितना प्री कितना पोस्ट। प्री का हमने पैसा भरा, इन्वेस्टमेंट से लेस हो जाएगा, पोस्ट हमारे लिए कमाई है। तो हमने शेयर खरीदा कब? ठीक है, तो हमने शेयर खरीदा है फर्स्ट जनवरी का, तो हमको प्री चाहिए अप टू फर्स्ट जनवरी। और क्वेश्चन में आप देखेंगे हम लोगों को पीएल एडिशनल इंफॉर्मेशन में अप टू फर्स्ट जनवरी का दिया हुआ है, राइट? तो ध्यान से सुनिएगा, अगर हम लोगों को अगर हम लोगों को पीएल अप टू फर्स्ट जिस दिन का डेट ऑफ एक्विजिशन है वहां तक का अगर दे देना, तो हमारा पोस्ट कितना है? थर्टी थाउजेंड। ठीक है, अगर ऐसा हुआ ना, मेरा बात ध्यान से सुनना, जिस दिन का जिस दिन का एक्विजिशन है अगर उस दिन का पीएल दे दे टाइम एडजस्टमेंट नहीं होगा। क्लियर है? क्योंकि जिस दिन का डेट ऑफ एक्विजिशन वहां तक का तो पीएल दिया हुआ है, पोस्ट से क्या निकालेंगे? पोस्ट से कुछ भी निकाल के प्री में नहीं आएगा। अगर मान लो इसी सम में अगर ऐसा बोलता हमारा डेट ऑफ एक्विजिशन अप्रैल का है, तो प्री कहां तक का दिया हुआ है? जनवरी। पीएल कहां तक का दिया हुआ है? जनवरी। लेकिन हमारा डेट ऑफ एक्विजिशन अप्रैल है, तो Jan Feb March post PL से निकाल कर यहां डालेंगे, तब इस सब में टाइम एडजस्टमेंट होगा। लेकिन अपन को डेट ऑफ एक्विजिशन क्या है? फर्स्ट जनवरी। पीएल भी हमारे को फर्स्ट जनवरी तक का दिया हुआ है, तो इस क्वेश्चन में टाइम एडजस्टमेंट नहीं है। जिस क्वेश्चन में टाइम एडजस्टमेंट नहीं होगा उस क्वेश्चन में अगर एबनॉर्मल लॉस भी देगा तो उसको इग्नोर कर देंगे। If no time adjustment, abnormal loss will be ignored. खाली डिविडेंड पेड प्लस माइनस होगा। पहले प्लस करेंगे, ये मैंने आपको लास्ट क्लास समझाया था। डिविडेंड वो जो कैलकुलेशन टेक्निक्स बताया था ना मैंने आपको, ठीक है। तो यहां लिख लेंगे if profit and loss is given up to the date of acquisition, then if profit and loss is given up to the date of acquisition, then There will be no time adjustment, right? Also ignore abnormal loss, क्योंकि एबनॉर्मल लॉस अपने ऐड क्यों किए थे? प्रॉफिट को इवनली स्प्रेड बनाने के लिए, तब जाके पोस्ट का निकालकर प्री में डाल पाएंगे। आज जनवरी फरवरी मार्च तीन महीना पोस्ट से निकल के प्री में आएगा, तो वो प्रॉफिट इवनली स्प्रेड होना चाहिए, इसलिए अपने एबनॉर्मल लॉस एक बार प्लस कर दिए थे, राइट। तो सबसे पहले अपन को क्या देखना है, अगर अपने को पीएल दिया हुआ है up to the date of acquisition time adjustment नहीं होगा, एबनॉर्मल लॉस का ट्रीटमेंट को भी इग्नोर कर देना है। तो ये चार्ट हम लोग का छोटा हो जाएगा। हाँ, इस चार्ट में ये नहीं रहेगा, ये भी नहीं रहेगा, ये कुछ भी नहीं रहेगा, छोटा हो गया ना। Got my point? चलिए अब रिवैल्यूएशन करने बोला है, राइट। सो रिवैल्यूएशन भी कब होगा? इकतीस दिसंबर को सब्सिडरी का बैलेंस कितना है? टू लाख फोर्टी, और फर्स्ट जनवरी को इसका बैलेंस है थ्री लाख, ये है टू लाख फोर्टी, ठीक है। तो पूरा साल डेप्रिसिएशन कितना हुआ? साठ हजार, ठीक है। इस दिन हम लोग रिवैल्यूएशन कर रहे हैं, सो रिवैल्यूएशन प्रॉफिट कितना होगा? ट्वेंटी परसेंट ऑफ थ्री लाख, ये ट्वेंटी अलग है और क्वेश्चन में बोल दिया, तो साठ हजार हमारा रिवैल्यूएशन प्रॉफिट। एडिशनल डेप्रिसिएशन कितना होगा? हमने जनवरी में जाके एसेट का वैल्यू को साठ हजार बढ़ा दिया, तो तीन लाख का तो डेप्रिसिएशन दिया हुआ है, तो जितना से एसेट का वैल्यू बढ़ा है उसका एडिशनल डेप्रिसिएशन आएगा कि नहीं आएगा? जनवरी जीरो फोर से लेके दिसंबर जीरो फोर, तो साठ हजार into twenty percent into twelve by twelve, ठीक है, इसका ट्रीटमेंट हम लोग को मालूम है। Without wasting any time let's move ahead. साठ हजार यहाँ आएगा, एडिशनल डेप्रिसिएशन बारह हजार यहाँ आएगा। ये पूरा हंड्रेड परसेंट किसमें चला जाएगा? माइनॉरिटी नहीं है ना, माइनॉरिटी।
ठीक है, डन। अब इसका दूसरा ट्रीटमेंट करना मत भूलना। कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में नॉन करंट एसेट में रिवैल्यूएशन प्लस होगा, एडिशनल डेप्रिसिएशन माइनस होगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग बनाएंगे नोट 4। कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना है? 2 लाख है। मैंने किस किस चीज का पैसा भरा है? शेयर कैपिटल ऑफ सब्सिडरी का 100%, प्री एक्विजिशन सब्सिडरी का 100%।
ठीक है, माइनॉरिटी है नहीं, कंसोलिडेटेड पीएल बना के मतलब नहीं है, वो ये, ये होल्डिंग का पोस्ट वाला ऐड कर देंगे और कैपिटल रिजर्व दिखाना है। ठीक है, अब बैलेंस शीट बना लेते हैं। Share holders fund, share capital कितना है बोलो? खाली होल्डिंग का आएगा, हम्म, शेयर कैपिटल होल्डिंग का
चार लाख
4 लाख।
लाख। अरे उनको और गलत थी। जीरो जीरो पाँच।
देन रिजर्व एंड सरप्लस खाली होल्डिंग का आएगा। होल्डिंग का पीएल कितना है? 80 प्लस सब्सिडरी का जो पोस्ट है वो मेरे लिए इनकम है। कैपिटल रिजर्व 45 माइनस है नहीं, मेरा 520 है, तुम्हारा 285।
एक बार ये सब वर्किंग नोट बन गया ना, अपना काम आसान हो जाएगा। पहला वर्किंग नोट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिंपल है। दूसरा में अपने को प्री पोस्ट में ब्रेक करना है होल्डिंग के बेसिस पे। बैलेंस शीट में हम लोग को टोटल दिया रहेगा, जिस दिन शेयर खरीदा उस दिन का कर दे देगा, टाइम एडजस्टमेंट नहीं होगा, एबनॉर्मल लॉस भी नहीं होगा। पोस्ट आ गया, डिविडेंड है नहीं सब में, रिवैल्यूएशन प्री में प्लस, एडिशनल पोस्ट में लेस, इसका सेकंड इफेक्ट कंसोलिडेटेड में जाएगा, that's it. फिर तो गुडविल कैपिटल रिजर्व निकालना है, माइनॉरिटी निकालना है। एसेट में मेरा 5 लाख है, तुम्हारा 240, इसमें 60,000 रिवैल्यूएशन का हम प्लस करेंगे, माइनस 12,000 एडिशनल का सेकंड इफेक्ट, ठीक है। कितना ये कितना सात चालीस आठ, seven lakh eighty eight. Current asset मेरा 3 लाख, तुम्हारा, अब ध्यान से सुनना, एक एडजस्टमेंट हमारा रह गया है। इंटर कंपनी ट्रांजैक्शंस अगर होगा होल्डिंग सब्सिडरी के बीच में, तो उसका कंसोलिडेशन में क्या ट्रीटमेंट करेंगे।
तो यहाँ पे बोला है दस हजार रुपया का स्टॉक परचेज फ्रॉम होल्डिंग, मतलब किसके स्टॉक के बारे में बात हो रहा है? दस हजार का स्टॉक परचेज फ्रॉम होल्डिंग, मतलब सब्सिडरी का स्टॉक में दस हजार ऐसा है जो होल्डिंग से खरीदा है, जिसपे प्रॉफिट किसने दिखाया है? होल्डिंग ने। जो बेचा वही तो प्रॉफिट दिखाता है। मेरे पास स्टॉक है, मैंने खरीदा इसको होल्डिंग से, तो इसको किसने बेचा? होल्डिंग ने बेचा है, तो इस पे प्रॉफिट कौन दिखाया है? तो अब तो दोनों एक हो जा रहा है। तो होल्डिंग जितना प्रॉफिट दिखाया उसको अनरियलाइज्ड प्रॉफिट बोल के हटाएँगे, राइट। होल्डिंग जब बेचता है पच्चीस परसेंट ऑन कॉस्ट, मतलब वन बाई फोर ऑन कॉस्ट, तो मैं बोल सकता हूँ one by five on selling price होगा, हाँ या ना? तो सबसे पहले एक चीज समझना पड़ेगा, यहाँ होल्डिंग है, मैंने सब्सिडरी को गुड्स बेचा वन बाई फोर ऑन कॉस्ट, मतलब one by five on selling price, ठीक है। सब्सिडरी के पास में स्टॉक है, ये स्टॉक होल्डिंग ने दिया है दस हजार का, in the above stock Profit of holding limited is included, therefore unrealized profit, इसको अनरियलाइज्ड प्रॉफिट बोलते हैं। दस हजार का वन बाई फाइव, दस हजार का one by five, that is दो हजार। तो होगा क्या, बहुत सिंपल है, होल्डिंग का प्रॉफिट कम कर देंगे, स्टॉक का वैल्यू को कम करेंगे, क्योंकि होल्डिंग, होल्डिंग प्रॉफिट दिखाया है ना, तो होल्डिंग का प्रॉफिट कम होगा। तो ये कट के 96 आएगा, तो ये कट के 141 आएगा। मैं इसलिए इसको बाद में कराया जिससे आप लोग इसका इफेक्ट समझ पाए। ये कट के 558 आएगा। तुम लोग भी ऐसे ही करना, जो भी आ रहा है।
ये दिखाना
13 लाख नहीं, ये तो मैंने समझाने के लिए कि एग्जाम में थोड़ी ऐसे काट काट के करना है। हम्म, मेरे स्टॉक में तुम्हारा प्रॉफिट है, अब हम दोनों एक हो गया ना, तो अनरियलाइज्ड प्रॉफिट बोल के कॉन्सेप्ट होता है, क्योंकि कंजर्वेटिज्म बोलता है फ्यूचर प्रॉफिट हम लोग नहीं दिखा सकते। In consolidated balance sheet profit of holding included in stock of subsidiary should be eliminated.
तो स्टॉक का वैल्यू कम होगा, प्रॉफिट हटा दिया, और परसेंटेज तो ऑन सेल वाला ही लेंगे, तो कॉमन सेंस वाला बात है, इसको बोल के फायदा नहीं है, बचपन से ये चीज करते आए हैं। तो इंटर कंपनी ट्रांजैक्शन जितना भी होगा उसका ट्रीटमेंट कंसोलिडेशन के बाद होगा, ठीक है ना। अब अगर मान लो होल्डिंग के स्टॉक में होता और सब्सिडरी बेचा होता, ट्रीटमेंट यही है, प्रॉफिट से लेस होगा, स्टॉक से लेस होगा। स्टॉक का वैल्यू को कम करना है और जहाँ प्रॉफिट में इंक्लूडेड है वो प्रॉफिट को कम करना है। तो अब तो सब्सिडरी बेचा है तो होगा क्या, यहीं पे मैं यहाँ ऊपर कर रहा हूँ लेस, अनरियलाइज्ड प्रॉफिट यहाँ से लेस होगा पोस्ट पीएल से, और इसका दूसरा इफेक्ट क्या होगा, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में स्टॉक से माइनस, स्टॉक से माइनस होगा, कोई भी बेचे, चाहे होल्डिंग बेचे चाहे सब्सिडरी बेचे। अगर होल्डिंग बेचा तो होल्डिंग अपना पीएल से लेस कर देगा, सब्सिडरी बेचा है तो यहाँ पे लेस होगा। क्लियर? आइए, तो ये वाला क्वेश्चन हो गया हम लोग का। नंबर 17 वाला करेंगे, पढ़िए, रीड नंबर 17। आइए, मेरे पास में 45,000 शेयर्स है और तुम्हारा टोटल शेयर अगर देखूँगा मैं 60,000 शेयर्स है, तो 75% होल्डिंग हो गया। अच्छा, शेयर खरीदा मैंने जनवरी, और जिस दिन शेयर खरीदा उसी दिन का प्रॉफिट एंड लॉस दिया हुआ है, तो टाइम एडजस्टमेंट होगा। एबनॉर्मल लॉस अगर दूँगा तो इग्नोर कर देंगे। जुलाई में मैंने डिविडेंड दिया है, है ना, तो इसको पहले एक बार प्लस करेंगे, फिर देखेंगे कौन से समय का डिविडेंड है, उस हिसाब से फिर लेस करेंगे। और जो भी डिविडेंड मिला है सब्सिडरी इसको अपना प्रॉफिट एंड लॉस में लिया है, होल्डिंग कंपनी इसको अपना प्रॉफिट एंड लॉस में लिया है, तो उसका चेक कर लेंगे ट्रीटमेंट सही है कि गलत किया है। ठीक है, ये इंटर कंपनी ट्रांजैक्शन हो गया। मेरा डेटर में 25,000 तुम्हारे से ड्यू है, तो तुम्हारा क्रेडिटर में मैं हूँ, मेरे डेटर में तुम हो तो तुम्हारे क्रेडिटर में मैं हूँ ना, तो कॉन्ट्रा हो जाएगा। हाँ, और होल्डिंग के स्टॉक में stock of holding includes goods purchase from S होगा, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो अब की बार गुड्स सब्सिडरी से खरीदा हुआ है, तो इस पे प्रॉफिट किसने दिखा रखा है? सब्सिडरी ने। जिससे खरीदा हुआ रहता है वही आदमी ना प्रॉफिट। तुम मेरे से खरीदोगे तो कमाया तो मैंने कि तुमने, खरीदने वाला थोड़ी कमाता है, कमाता बेचने वाला है, तो बेचने वाला का पीएल में इंक्लूडेड है। तो इसका दो ट्रीटमेंट क्या होगा? सब्सिडरी अपना प्रॉफिट कम करेगा और स्टॉक से लेस होगा, तो सब्सिडरी प्री वाला लेस करेगा कि पोस्ट? अभी तो डायग्राम में दिखाया पोस्ट, यूपी देखो ब्लैक पेन से, और यहाँ पे परसेंटेज ऑन सेल दिया हुआ है, ठीक है, फटाफट करेंगे, सारा कॉन्सेप्ट हम लोग को मालूम है, इसमें कुछ भी हम लोग ऐसा नहीं है जो नया है। Quickly we will do. Her question में मैं आपको समझा रहा हूं, आप समझ रहे हैं? Every question I am explaining you. Holding ratio 45,000 shares मेरे पास में है, तुम्हारा टोटल शेयर 60,000 का है। किसका प्रॉफिट का एनालिसिस होगा? हाँ, किसके बेसिस पे? On the basis of pre, post PL, post GR. Pre हम लोग को कहां तक का चाहिए? अप टू फर्स्ट जैन तक का चाहिए और वहीं तक का दिया हुआ है, ठीक है। No time adjustment, ignore abnormal loss.
पीएल पहले बैलेंस शीट वाला बोलो, जनरल रिजर्व बैलेंस शीट वाला बोलो, सब्सिडरी का। दो लाख और एक लाख, ठीक है, ये दो लाख है, ये एक लाख है। अपने को प्री जनवरी तक का चाहिए और जनवरी तक का पीएल और जनरल रिजर्व दिया है। जनवरी तक का जनरल रिजर्व है एक लाख, टोटल एक लाख मतलब पोस्ट जनरल रिजर्व नहीं है, डिफरेंस जीरो है ना। जनवरी तक का पीएल कितना है?
एक लाख बीस हजार।
तो डिफरेंस पोस्ट पीएल अस्सी, ठीक है। तो no time adjustment, no abnormal loss, ignore abnormal loss. Dividend paid मैंने आपको दिखाया था लास्ट क्लास, ये कैलकुलेशन का हम लोग जिस वे में अपने वर्किंग नोट बना रहे हैं, जिस वे में अपने डिफरेंस ले रहे हैं, since we are taking difference तो डिविडेंड पेड यहां से एडजस्ट हो गया है अस्सी हजार से, मैंने आपको दिखाया था। है डिविडेंड दो हज़ार तीन का पिछले साल का, लेकिन since we are taking difference तो वो क्या हुआ है यहां से, तो एक बार डिविडेंड पेड को पहले अपन प्लस करेंगे। छह लाख का शेयर कैपिटल है सब्सिडरी का, चेक करो बैलेंस शीट डेट में, तो यही मानेंगे कि जुलाई में भी छह लाख का शेयर कैपिटल था, तो छह लाख का दस परसेंट मतलब साठ हजार का डिविडेंड पे किया है।
टाइम एडजस्टमेंट है नहीं, है क्या? नहीं, समझाने के लिए कर रहा हूं, तुम लोग मत करो ये वाला चीज। अब डिविडेंड पेड लेस करूंगा, आया ना? बताओ डिविडेंड पेड है कौन से पीरियड का? 2003 का। क्योंकि आप जुलाई में दे रहे हैं, जुलाई 2004 में, तो वो यहां से एडजस्ट हो गया, तो एक बार इसमें प्लस कर दो, टाइम एडजस्टमेंट कर लो, टाइम एडजस्टमेंट है नहीं। अब देखो ये है प्रॉफिट अप टू जनवरी 2004 और ये है जनवरी ऑनवर्ड्स। डिविडेंड है 2003 का, मतलब पुराना प्रॉफिट से डिविडेंड दिया है, तो 60,000 यहां से, इसका मतलब प्री एक्विजिशन डिविडेंड है। ये क्या है? ये pre acquisition dividend. Is it okay? हाँ, अच्छा, इस क्वेश्चन में रिवैल्यूएशन नहीं है, नहीं तो प्लस रिवैल्यूएशन हो जाता।
ठीक है, लेस यूपी अनरियलाइज्ड प्रॉफिट, क्योंकि सब्सिडरी बेचा है। आइए सर, ये वाला हो गया, ये तो ठीक है, ये वाला ब्रेकअप कर लिया, डिविडेंड का हो गया, ये तो कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में होगा इसका इफेक्ट, डी वाला कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में आएगा। अच्छा, स्टॉक है 20,000 का, जिसमें 20% प्रॉफिट सब्सिडरी का इंक्लूडेड है, तो अनरियलाइज्ड प्रॉफिट कितना होगा? सीधा 4,000। हाँ, तो सब्सिडरी का प्रॉफिट को हम 4,000 कम कर देंगे, और कुछ नहीं है। तो ये आएगा 160। पोस्ट जनरल रिजर्व कुछ है ही नहीं। आप ध्यान से सुनना, इसमें चेक करेंगे होल्डिंग ट्रीटमेंट, होल्डिंग कंपनी का रिसीविंग ट्रीटमेंट, सही रिसीविंग ट्रीटमेंट किया है कि नहीं। जैसे प्री का है तो इन्वेस्टमेंट से लेस होना चाहिए, लेकिन ये लोग क्या किया, अपना प्रॉफिट में डाल दिया। देखो क्वेश्चन में बोल दिया है dividend received was credited by holding to PL. गलती है ना, तुम्हारे शेयर खरीदने के पहले वाले समय का है ये डिविडेंड, तो तुमको इन्वेस्टमेंट से लेस करना चाहिए। हाँ, अगर ये 2004 का डिविडेंड होता, देखो मिला भी है उससे फर्क नहीं पड़ता। क्या जुलाई में 2004 का डिविडेंड मिला कि 2003 का मिला है, तो तुम्हारे लिए तो प्री हो गया ना, तो तुमको इन्वेस्टमेंट से लेस करना चाहिए था, तुम इसको अपना इनकम क्यों माना? तो अब हम क्या करेंगे, तुम्हारा इनकम कम करेंगे और इन्वेस्टमेंट से लेस करेंगे। तो इसीलिए बोला जाता है डिविडेंड पेड का ट्रीटमेंट तो हो गया, होल्डिंग का रिसीविंग वाला भी चेक करेंगे। Check holding limited receiving treatment, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन दोनों का मालूम है, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में आएगा, नॉन करंट एसेट के साथ प्लस और माइनस। इसका भी कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में स्टॉक के साथ होगा एडजस्टमेंट। सिंगल सिंगल इफेक्ट है ना इन सब का, तो कंसोलिडेटेड में इसका डबल इफेक्ट आएगा। इसका देखो डबल इफेक्ट हो गया, लेकिन रिसीविंग ट्रीटमेंट खाली चेक करना है। डन। अब इसका ब्रेकअप करेंगे। होल्डिंग 75, माइनॉरिटी 25, कितना रही है? हम्म, बताओ ट्रीटमेंट बताओ, ये दोनों कहाँ जाएगा? ये
U P L P L
holding का पीएल में प्लस होगा, ये इसका मैंने पैसा भरा है। डन, क्लियर। सबको घर में वापस से प्रैक्टिस करना है और कुछ नहीं करना है आप लोगों को। अब note 3, calculation of goodwill oblique capital reserve. तो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट से सब्सिडरी का share capital reserve and surplus compare होगा, है ना, to the extent of 75%। Cost of investment कितना है? 6 लाख। हम्म। शेयर कैपिटल ऑफ सब्सिडरी का 75%, तो 6 लाख का 75% कितना? 4.5 लाख।
बाकी का शेयर कैपिटल ऑफ सब्सिडरी चला जाएगा माइनॉरिटी में। प्री एक्विजिशन प्रॉफिट का 75%, एक लाख बीस, इसका प्री एक्विजिशन का 25, 40 ऑलरेडी किया हुआ है, ठीक है ना। होल्डिंग का अपना पीएल कितना है? एक सेकंड रुको, अभी गुडविल नहीं निकालना। होल्डिंग का अपना पीएल कितना है? 2 लाख। इसमें पोस्ट एक्विजिशन वाला ऐड होगा 1,02,000, और माइनॉरिटी वाला पोस्ट एक्विजिशन का 25% वो माइनॉरिटी में जाएगा, ठीक है। हाँ अच्छा, अब अपने को रिसीविंग ट्रीटमेंट चेक करना है, ये वाला चेक करना है ना, रिसीविंग ट्रीटमेंट, इसी का तो बारे में बोला तुम लोग कि सर रिसीविंग ट्रीटमेंट चेक करके बताइए। तो 60,000 का कितना परसेंट होल्डिंग को मिला होगा? 75%। सब्सिडी थोड़ी 100% डिविडेंड, ये तो पूरा टोटल डिविडेंड है, इसका 75% 45,000 ही ना मिला होगा। ये 45,000 को होल्डिंग को क्या करना चाहिए? प्री एक्विजिशन है, इन्वेस्टमेंट से लेस करना चाहिए, लेकिन होल्डिंग क्या किया? प्रॉफिट लॉस में ऐड कर दिया, तो आपने क्या करेंगे? तो पहले बात तो अपना प्रॉफिट को कम करो, लेस डिविडेंड रिसीव्ड, गलती से डाल दिया। इसका सही ट्रीटमेंट क्या है? प्री एक्विजिशन डिविडेंड रिसीव्ड, यहां लेस होना चाहिए। अगर ये सही रहता तो कुछ नहीं करते। अब करो, इसका टोटल अलग निकालो, इसका अलग निकाल लो और पीएल का अलग निकाल लो। किसका?
Sixty thousand.
Sixty thousand goodwill आ गया, ठीक है। ये टू ट्वेंटी फोर है ना,
Seven thousand.
हम्म,
Lakh fifty seven.
Two lakh done. अब बनाना हम लोग को क्या है, एज ऑन सब्सिडरी का share and reserve and surplus तो 75% सेट ऑफ हो गया, बाकी 25% माइनॉरिटी में आ गया। तो होल्डिंग में खाली रिजर्व एंड सरप्लस सब किसका आएगा, कैपिटल भी खाली होल्डिंग का। शेयर कैपिटल कितना है, होल्डिंग का पेल हम लोग निकाल लिया 257, जनरल रिजर्व होल्डिंग का जनरल रिजर्व अपना तो आएगा, सब्सिडरी से कुछ नहीं आया है लेकिन उसका अपना तो जनरल रिजर्व है ही एक लाख, और कैपिटल रिजर्व नहीं है,
nine
एक बीस है। Minority interest 224, current liability मेरा अपना कितना है दो लाख, तुम्हारा एक साठ और पच्चीस हजार कॉन्ट्रा म्यूचुअल सेट ऑफ, क्योंकि मेरा डेटर में है तुम्हारा क्रेडिटर में, तो मेरा डेटर भी मिल रहा है तुम्हारे साथ, तुम्हारा क्रेडिटर भी मेरे साथ मिल रहा है, तो दोनों एक दूसरे का जगह में है, तो दोनों को सेट ऑफ करेंगे। इस क्रेडिटर में सब्सिडरी है होल्डिंग का क्रेडिटर में, और सब्सिडरी का डेटर भी आ रहा है उसमें होल्डिंग है, तो कितना थ्री लाख थर्टी फाइव, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। How much non current asset मेरा अपना कितना है, वो तो स्टॉक से होगा ना, स्टॉक से होगा। अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का दो ट्रीटमेंट होगा, एक सब्सिडरी का पीएल से लेस कर दिया और एक स्टॉक से लेस होगा। इसके पिछले वाले सब में होल्डिंग का प्रॉफिट ही कम करके स्टॉक को लेस किया था, बट यहाँ पे क्योंकि सब्सिडरी बेचा तो सब्सिडरी का प्रॉफिट को कम करेंगे और स्टॉक तो लेस जैसे होता था वैसे होगा ही। छह बीस प्लस छह चालीस कितना?
Twenty one twenty one
अच्छा, करंट एसेट में स्टॉक अलग है, डेटर अलग है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। स्टॉक है नाइनटी प्लस फोर्टी, नाइन्टी प्लस फोर्टी से माइनस चार हजार है ना। डेटर कितना है? One lakh plus one eighty, one lakh plus one eighty से माइनस पच्चीस, समझ में आया? सब्सिडरी का डेटर में तुम हो, होल्डिंग का क्रेडिटर में तुम हो, और सब्सिडरी का डेटर में तुम हो, तो तुम हो तुम हो सेट ऑफ हो गया। और वो चार हजार वाला प्रॉफिट वहाँ का कम हो गया और स्टॉक ये वाला कम हो गया। इसका तो एफ एफ पी एल में आ ही गया ना। एक सेकंड, कैश कितना है? कितना? एक तो गलती हो गया हम लोग से, यहाँ पे गुडविल नहीं लिया हम लोग। ये जैसे फिक्स्ड एसेट है, गुडविल साठ हजार आएगा ना, इंटेंजिबल।
Stock one lakh ninety-six thousand. Twenty-one thirty-six.
आ रहा है, मैच हो रहा है? Twenty one thirty six.
चेक कर लो, टोटल सही है ना दोनों? ठीक है, तो आज का होमवर्क यही है कि आप लोग को पूरा सम प्रैक्टिस करना है जितना भी मैंने कराया है। Almost we have done everything, ठीक है, खाली प्रैक्टिस करना है और कुछ भी नहीं करना है आपको। बाय।